हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम अष्टमी और नवमी पर विशेष रूप से बनाए जाने वाले काले चने का भोग प्रसाद बनाएंगे। इसके लिए यहाँ मैंने काले चने को सात से आठ घंटे के लिए भिगो दिया था। आप चाहे तो इसे ओवरनाइट के लिए भी भिगो सकते हैं। और अब हम एक कुकर लेंगे, कुकर में हम चने को डालेंगे। यहाँ मैंने भिगोए हुए चने को दो से तीन बार अच्छे से धो के वॉश कर लिया था और ये बिल्कुल अच्छे तरीके से साफ और क्लीन हो गया है। और अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच सेंधा नमक या नॉर्मल नमक का यूज़ करेंगे। आप जो यूज़ करते हैं वही नमक का यूज़ करें। और अब हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे, कुकर का ढक्कन लगाएंगे और हाई फ्लेम पे हम इसमें छः से सात विसिल या सीटी आने देंगे। हमने रात भर चने को भिगोया था, इसलिए चने बहुत जल्दी ही हाई फ्लेम पे अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। और आप देख सकते हैं कुकर को हाई फ्लेम पे चढ़ाए हुए दो से तीन मिनट हुए हैं और कुकर में विसिल आना स्टार्ट हो गया है। इस तरीके से आप भोग प्रसाद के लिए चना बनाएंगे तो आपका फटाफट से चना बनके तैयार हो जाएगा। छः से सात सीटी आने के बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और कुकर को खुद से ठंडा होने देंगे। और जब तक कुकर हमारा ठंडा हो रहा है, हम एक कढ़ाई लेंगे, गैस ऑन करेंगे और कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देंगे। कढ़ाई गर्म हो गया है और अब हम इसमें दो चम्मच साबुत या गोटा धनिया डालेंगे और इस टाइम पे गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे, जिससे मसाले हमारे जलेंगे नहीं। और अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, चार से पाँच लौंग डालेंगे। लौंग से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है काले चने में। और अब हम इसमें पाँच से छः काली मिर्च डालेंगे और एक से दो तेज़पत्ता डालेंगे। और अब हम इसमें एक सूखी लाल मिर्च डालेंगे। यहाँ मैंने तीखे वाले लाल मिर्च का यूज़ किया है, इसलिए मैं एक यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इन सभी इंग्रेडिएंट को मीडियम फ्लेम पे ही चलाते हुए एक मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे मसाले इसमें इस तरीके से भूनने से बहुत ही बढ़िया और फ्रेश फ्लेवर आता है। और आप देख सकते हैं इसे भूनते हुए एक मिनट हो गए हैं और मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं। और अब हम इस टाइम पे गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और सारे भुने हुए मसाले को हम एक कटोरी या प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ मैंने इसे एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर लिया है। और अब हम एक मिक्सर जार लेंगे, इसमें दो से तीन टुकड़ा अदरक का डालेंगे और भुने हुए सारे मसाले ऐड करेंगे। यहाँ मैंने मसाले को एक से दो मिनट के लिए ठंडा कर लिया था। और अब हम इसमें आधा चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे। खटास आप अपने हिसाब से ज़्यादा या कम कर सकते हैं। एक चम्मच कस्तूरी मेथी डालेंगे। कस्तूरी मेथी डाल करके ढक्कन लगा करके और अब हम इन सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और इसका बारीक पाउडर बना लेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने सारे मसाले को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। और अब हम सेम कढ़ाई में ही एक से दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। आप चाहें तो घी का भी यूज़ कर सकते हैं या और भी कोई कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। और अब हम गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पे हम ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। और आप देख सकते हैं ऑयल गर्म हो गया है। हम इसमें एक चुटकी हींग डालेंगे। हींग से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। और अब हम इसमें दो हरी मिर्च डालेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। और और अब हम इसमें ग्राइंड किए हुए मसाले डालेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम पे आप मीडियम ही रखें, नहीं तो मसाले हमारे जल सकते हैं क्योंकि हमने ऑलरेडी इसे भून लिया था। और अब हम तेल में मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे मसालों का फ्लेवर ऑयल में भी अच्छे से आ जाएगा। और अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी डालेंगे। हल्दी डालकर हम इसे भी मसालों के साथ अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे, जिससे हल्दी का भी कच्चापन ख़त्म हो जाएगा और सारे इंग्रेडिएंट हमारे अच्छे तरीके से भुन जाएंगे। और अब हम इस टाइम पे इसमें बॉईल किए हुए काले चने डालेंगे। यहाँ मैंने कुकर को ठंडा होने दिया था और आप देख सकते हैं चना हमारा अच्छे से बॉईल हो गया है। और अब हम इसमें पानी के साथ सारे चने ऐड करेंगे और इसे मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से अगर आप चने और पानी को एक साथ ऐड करेंगे तो चने का सारा फ्लेवर पानी में रहता है। और इस तरीके से अगर आप पानी भी ऐड करेंगे तो चना आपका बहुत ही फ्लेवरफुल और स्वादिष्ट बनेगा। और आप देख सकते हैं गैस का फ्लेम यहाँ मैंने हाई कर रखा था। हाई फ्लेम पे हम इसमें अच्छा सा उबाल आने देंगे। और अब हम इसमें स्वाद अनुसार एक चौथाई चम्मच नमक डालेंगे और इन सभी को हम फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ मैंने और अब हम एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पे मसालों को चने के साथ अच्छे से इस तरीके से बॉईल होने देंगे, जिससे मसालों का फ्लेवर चने के अंदर तक आएगा और मसाले वाले भंडारे वाला चना हमारा बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनेगा। और अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और ढक करके हम इसे पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। और आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो गया है, ऑयल अलग और चना हमारा अलग हो गया है। हम इसे एक बार फिर से अच्छे से चलाते हुए मिला लेंगे और दो मिनट के लिए और हम इसे अच्छे से हाई फ्लेम पे पकने देंगे, जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। और आप देख सकते हैं चना हमारा बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और ये अभी काफ़ी गर्म है। और इस तरीके से आप इसे हाई फ्लेम पे एक मिनट के लिए और पकने दें, जिससे इसका सारा एक्स्ट्रा पानी सूख जाएगा और सिर्फ मसाला और फ्लेवरफुल हमारे चने बचेंगे। और आप देख सकते हैं चने को पकाते हुए एक से दो मिनट हो गया है और पानी काफ़ी अच्छे से सूख गया है। और ये देखिए चना हमारा बहुत ही बढ़िया और, और झटपट से एकदम आसान विधि में बनके तैयार हो गया है। तो आप भी इस तरीके से नवरात्रि में काले चने बनाएंगे तो आपके चने बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट और फ्लेवरफुल बनके तैयार होंगे। और आप देख सकते हैं पानी अच्छे से सूख गया है और चने के ऊपर सारे मसाले अच्छे से कवर हो गए हैं। इस तरीके से आप मसाले वाले चने बनाएंगे और माता रानी को भोग लगाए, खुद खाए और सभी को खिलाए। इस तरीके से अगर आप चने बनाएंगे तो आपके चने बहुत ही बढ़िया और फ्लेवरफुल बनके तैयार होंगे। और अब हम इस टाइम पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और आप देख सकते हैं चना हमारा बहुत ही बढ़िया और टेस्टी बनके तैयार हुए हैं। और अब मैं आपको इसे पास से दिखाती हूँ और आप देख सकते हैं चने के ऊपर बहुत ही बढ़िया मसाले का लेयर कवर हो गया है। इस तरीके से आप चने बनाएंगे तो आपका चना बिल्कुल ही भंडारे वाला हलवाई स्टाइल बनके तैयार होगा। तो आप इस तरीके से बिना झंझट के फटाफट से बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट चने बनाएं। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। और चलिए अब हम इसे और अगर आपको मेरी वीडियो और रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो इसे अधिक से अधिक लाइक करें और शेयर करें। Thanks for watching.